हालो बच्चो आपको हिंदी की कक्षा में स्वागत है आपने दो अक्षर वाले शब पहले भी सीख रखे आज हम यह लेसन पुनी दो अक्षर वाले शब्दों के दोड़ाब के लिए करें बस बस आप सबने देख रखी है है ना जग में पानी भर कर रखा जाता है खत मतला चिठी जो आप अपने दादा दादी को लिख सकते हो रत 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 वैगाडी होती है जिसे खोड़े खिंचते है व न वन वन मतला जंगर जहां बहुत से पेड़ होते है घर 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 में तो आप सब लोग रही रहे हो कप कप में कोई भी चीज डालके पी जा सकती है हल किसान यूज करता है खेतों में इससे काम करता है फल फल अलग अलग प्रकार के फ्रूट्स को हम फल कहते हैं यग्य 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 मतलब हवन जो घर में बहुत बार किया जाता है धन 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 मतलब पैसे जिससे पापा आपको आईस्क्रीम टॉफी लेके आते हैं न ल नल नल घर में होता है ख ग ख ख मतलब पक्षी कोई भी पक्षी हो सकता है रस रस यानी जूस यार सेवरे पसंद है न आपको ट ब टब टब में ममी पानी भर कर रखती है प पड पड यानी आपको ये शाब्द बार बार पड़ने हैं पढ़ाई करनी है तो आप इन सब का रुवीजन करते रहना